मस्ती का स्तोत्र मनुष्य के भीतर ही है। आनंद हमारे भीतर ही होता है। बाहर की जो वस्तुएं हैं, बाहर के जो सुख साधन की चीज़ें हैं, वो सिर्फ हमारे अंदर के आनंद को प्रकट कर देती हैं, उसमें सहयोगी बन जाती हैं। जैसे सूर्य जब सुबह उदय होता है तो फूल खिलते हैं और फूलों में जो छुपी हुई सुगंध होती है, जो गंध होती है, वो मुक्त हो जाती है, वो चारों दिशाओं में फैलने लग जाती है। सूर्य सिर्फ सहयोगी हो जाता है, आश्वासन दे देता है। उसकी मौजूदगी में जो भीतर छुपा हुआ था बस वो मुक्त हो गया। उसी प्रकार से सदगुरु की मौजूदगी में जो हमारे भीतर की शांति है, हमारे भीतर का जो आनंद है, जो हमारे भीतर के सद्गुण हैं, वो प्रकट होने लग जाते हैं। हमारे अंदर की कली खिल जाती है, हमारे अंदर से सुगंध आने लगती है। रजब एक पठान, परंतु एक बहुत अच्छा शिष्य, जब दादू की शरण में आया, जब अपने गुरु की शरण में आया, तो पूरी तरह से गुरु का ही हो गया। गुरु की मौजूदगी में, उनकी प्रेजेंस में उसके भीतर की कली खिल गई। उसके भीतर जो कुछ छुपा हुआ था, जो जन्मों जन्मों से अर्जित था, वो सारे पुण्य उदित होने लग गए। उसका जीवन ही बदल गया और इतना प्रेम अपने सदगुरु से हो गया कि जब सदगुरु नहीं रहे तो रज्जब ने अपनी आंखें ही बंद कर लीं और उसने कहा, जो देखने योग्य था वो तो सब मैंने देख लिया, देखने योग्य तो मेरे गुरु ही थे। उसके बाद उसने कभी अपनी आंख नहीं खोली, अंधे की भांति अपने जीवन को चलाता चला गया, लेकिन अपने गुरु के प्रति समर्पित। ये जो समर्पण है यही जीत दिलाता है। ये जो हर समय एक ही की याद रहती है, एक ही परमात्मा की, एक ही गुरु की, और हर समय उसी के सानिध्य में कार्य होता है। हर कर्म फिर पूजा बन जाता है। जैसे गीता में भगवान कहते हैं भक्ति योग में कि तू मन को और बुद्धि को मुझे समर्पित कर दे, मुझे अर्पित कर दे। जब तू पूरी तरह से अर्पित कर पाएगा तभी तू भक्ति में सफल हो पाएगा। ऐसा भक्त ही मुझे प्रिय है। हमने एक तारे को देखा है, उसमें एक ही तार होता है, भक्त उसे ही लिए घूमते रहते हैं। मीरा एक तारा लिए घूमती है, क्योंकि वो एक तारा ये प्रतीक है कि मन एक ही जगह लग गया, एक ही धुन चढ़ गई, एक ही मन में भाव आ गया, बस भक्ति का भाव, बस परमात्मा ही याद आता है। जब बूंद बूंद गिरती रहती है चट्टान के ऊपर तो चट्टान का सीना तोड़ देती है। परमात्मा की छोटी-छोटी यादें भी जो दिन भर हम करते हैं वो सब एक जीवन ऊर्जा बन जाती हैं, शक्ति बन जाती हैं, जो हमारे पापों को नष्ट कर देती हैं। Kabir जुलाहे थे, साड़ी बुनते, परंतु मन कहाँ रहता, परमात्मा की याद में मन रहता था।
वे अपना सौदा बेचने भी जाते थे तो जिस व्यक्ति को भी कपड़ा बेचते उसे राम कहा करते थे। वो व्यक्ति कहता तो मुझे राम क्यों कहते हो? तो कहता मैं तुम्हारी आत्मा से बात कर रहा हूँ। तो मन बाजार में रहते हुए भी परमात्मा में जो व्यक्ति भक्त बन जाता है, समर्पित हो जाता है, वो इस दुनिया के किसी भी कोने में बैठा हो, कहीं भी बैठा हो, उसका मन मंदिर है, वो मंदिर को लेकर ही चलता रहता है हर समय परमात्मा की याद में। और कई लोग ऐसे होते हैं हिमालय की गुफाओं में भी पहुंच जाएं साधना करने, तो भी मन में जोड़ तोड़ अकाउंट्स चलते रहते हैं, दूसरा क्या कह रहा है, डाउट्स रहते हैं। हर समय संसार में मन रहता है। लोग साधना के लिए ऋषिकेश जाते हैं, मनाली जाते हैं, हरिद्वार जाते हैं, meditation कैंप्स अटेंड करते हैं। वहाँ तीन चार दिन के लिए भी वो अपना फ़ोन स्विच ऑफ नहीं कर पाते। हर थोड़ी देर में उन्हें अपने घर की याद आती है, अपने ऑफिस का हिसाब किताब याद आता है, अपने कामों में उनका मन ऐसा उलझा पड़ा है कि परमात्मा की याद कैसे आए। संसार याद रखिए आश्वासन देता है कि सुख मिल जाएगा, आनंद मिल जाएगा, परंतु परमात्मा आश्वासन नहीं देते। परमात्मा तो आनंद दे ही देते हैं। जिसे रस की प्यास होती है, परमात्मा की प्यास होती है, उस व्यक्ति को तो पूरा मन परमात्मा में ही लगाना होता है। यानी हमारे जो कर्म है वो कैसे हो, परमात्मा की याद में कर्म होने चाहिए। हर समय परमात्मा की ही याद बनी रहे। जब उसकी याद में कर्म होते हैं तो वो कर्म जो है फिर पूजा बन जाते हैं, परमात्मा को वो फूल समर्पित हो जाते हैं। परंतु हृदय कैसा चाहिए? भोला भाला प्यारा प्यारा हृदय चाहिए, जैसे कि Prahlad का हृदय था। उसके पिता उस पर अत्याचार करते रहे, लेकिन फिर भी परमात्मा का नाम लेता रहा, नारायण प्रभु का नाम मुख से गया ही नहीं, परमात्मा की याद में ही जीता रहा और अंत में परमात्मा को प्रकट होना पड़ा। परमात्मा प्रकट हो जाते हैं, पर प्रकट कैसे होते हैं? जब आपका हृदय वैसा ही भोला सा प्यारा सा हृदय होता है। यदि हृदय भोला नहीं है तो परमात्मा कैसे आएंगे? तो परमात्मा हमारे हृदय में प्रकट हो, उसके लिए अपने चित्त को साफ कीजिए। जो व्यक्ति परमात्मा की याद में ही कर्म करता है, उस व्यक्ति का जो मुख है वो ब्रह्म का मुख बन जाता है। यानी फिर उसके एक एक वचन परमात्मा के ही वचन हो जाते हैं। वो अपने आप को बीच में से हटा लेता है, वो माध्यम बन जाता है, वो उपकरण बन जाता है, जिस उपकरण में से परमात्मा की यानी जो कॉस्मिक एनर्जी है, जो ब्रह्मांडीय ऊर्जाएं हैं, परब्रह्म की ऊर्जा है, वो उसके अंदर से बहनी शुरू हो जाती है। और फिर वो रत्ती भर भी अपने को बीच में नहीं आने देता, अपने ईगो को, अपने अहंकार को बीच में नहीं आने देता है। बस परमात्मा बहते हैं। Buddha जब बोलते हैं तो Buddha का एक एक वचन परमात्मा का वचन बन जाता है।
महावीर जब बोलते हैं तो उनका वचन परमात्मा का वचन बन जाता है। तो ऐसे व्यक्ति जो पूरी तरह से समर्पित करते हैं वो पूरी तरह से परमात्मा के ही हो जाते हैं। उनका मुख भी ब्रह्म का मुख होता है। हमने वेदों को पढ़ा है, वेदों को जाना, वेद को अपौरुषेय कहा गया। वेदों के जो ऋषि हैं जो लिख देते हैं, जो लिख कर चले गए, उन्होंने अपना नाम नहीं लिखा। उन्होंने कहा मैं तो माध्यम हूँ जिसके द्वारा परमात्मा की ऊर्जा प्रकट हुई। रविंद्रनाथ एक बहुत अच्छे पोएट, बहुत अच्छी कविताएं लिखते। वो अपने आप को बीच में से हटा लेते थे। जब कविता उतरती तो उस कविता के रस में बह जाते, जो परमात्मा लिखवाते चुपचाप लिखते थे, अपने आप को बीच में नहीं लाते। नोबेल प्राइज़ उनको प्राप्त हुआ जब वह अपनी गीतांजलि की ट्रांसलेशन कर रहे थे, अंग्रेज़ी में अनुवाद कर रहे थे, तो उन्हें ऐसा लगा कि किसी एक्सपर्ट को मैं दिखा देता हूँ। तो उन्होंने सी एफ एंड्रयूज़ के पास जाकर बात करी। तो एंड्रयूज़ जो थे वो बहुत विशेषज्ञ थे अंग्रेज़ी भाषा के, इंग्लिश लैंग्वेज के। तो उन्होंने दो चार जगह बता दिया कि भाषा की ये भूल है, व्याकरण की भूल है, इसे सुधार लो। तो रविंद्रनाथ मान गए। उन्हें लगा कि ये एक्सपर्ट व्यक्ति है, इसकी बात मान लेनी चाहिए और मुझे इस अपनी गीतांजलि को आगे देना भी है। तो उन्होंने अपनी भूल सुधार ली, वहाँ पर जो भी व्याकरण की मिस्टेक थी उसको ठीक कर लिया। जब वह लंदन गए और कवियों की गोष्ठी में बैठे तो वहाँ पर उन्होंने अपनी कविताएं गानी शुरू करी। तो जब वो कविता गा रहे थे, एक फ़्लो में गा रहे थे, तो बीच में से एक कवि यीट्स उठे। यीट्स ने कहा कि दो चार जगह ऐसा लगता है कि शब्द आपके नहीं हैं। तो रविंद्रनाथ चौंक गए। उन्होंने कहा कि ऐसी कौन सी जगह है आपको लगता है कि शब्द मेरे नहीं हैं? तो दो जगह तो उन्होंने करेक्टली बता दिया कि ये शब्द आपके नहीं लगते, ये किसी और के शब्द लगते हैं। तो रविंद्रनाथ हैरान हुए। उन्होंने कहा हाँ, ये सुधार हुआ है किसी और के द्वारा। तो यीट्स ने कहा तुम वो बताओ जो तुमने ओरिजिनली लिखा था, जो तुमने पहले लिखा था। तो रविंद्रनाथ ने वो पूरी कविता वैसी ही सुनानी शुरू करी। तो यीट्स ने कहा भाषा की भूल हो सकती है परंतु भाव की भूल नहीं होती है। जो भावना आपने लिखी वैसी की वैसी ही लिख दो, चाहे भाषा गलत ही है, लैंग्वेज थोड़ी सी करेक्ट नहीं है, कोई बात नहीं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। जब आप गा रहे थे बीच में ऐसा लगा कि किसी ने पत्थर डाल दिया है, वो जो फ्लो था वो फ्लो ही बीच में से टूट गया था। इसलिए ज़रूरी है कि जैसा आपने ओरिजिनली लिखा वैसा का वैसा ही रख दीजिए। रविंद्रनाथ ने वैसा ही रख दिया और फिर उन्हें नोबेल प्राइज़ प्राप्त हुआ, देश के लिए नोबेल प्राइज़ लेकर आए।
जब हम परमात्मा जैसा बता रहा है, जैसा फ्लो आ रहा है, वैसा का वैसा सामने रख देते हैं, तो वो चीज़ पूरी तरह से शुद्ध होती है। जैसे ही हम बीच में आ गए, हमने अपनी रुकावट डाल दी, थोड़ी सी भी डाल दी, तो वो पूरा फ्लो ख़राब हो जाता है। तो परमात्मा को समर्पित करके अपने जीवन को जीना, ये एक भक्त की निशानी है। जब हम समर्पित करके जीते हैं तो अंदर का आनंद, अंदर की शांति, अंदर का प्रेम हमारा प्रकट होने लगता है और जीवन फिर कैसा हो जाता है? जीवन सुगंधित हो जाता है, जीवन प्यारा हो जाता है। ऐसा ही जीवन आप सभी का हो, आप सभी की ज़िंदगी में आनंद आए, खुशियाँ आए, इसकी मैं प्रभु से प्रार्थना करती हूँ। hariom.